तो गाइज आज हम बात करने वाले हैं image file format की। देखिए गाइज, अगर आप कंप्यूटर के किसी भी फील्ड से हैं तो image file format को जानना आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो आइए इसको समझते हैं। देखिए, अगर आप कोई लैपटॉप यूज़ करते हैं या कंप्यूटर यूज़ करते हैं और उसके अंदर आप विंडो यूज़ करते हैं तो विंडो का image file format जो होता है वो होता है bitmap. लेकिन दुनिया का सबसे मोस्ट पॉपुलर जो image file format है वो है JPEG, मतलब जॉइंट फोटोग्राफिक एक्सपर्ट ग्रुप। अब देखिए, यहाँ पर JPEG को मैंने कहा most popular image file format, लेकिन bitmap को नहीं कहा। अब JPEG और bitmap में क्या फ़र्क है, क्या अंतर है, ये समझते हैं। तो सबसे बड़ा जो फ़र्क है JPEG और bitmap में वो ये है कि JPEG कॉमन format है जिसको किसी भी मीडियम में यूज़ किया जा सकता है। और इससे भी बड़ा डिफरेंस ये है कि JPEG lossy compression को यूज़ करता है, जिसकी वजह से bitmap से JPEG का साइज 90% कम हो जाता है, 90% file का साइज कम हो जाता है और हमें स्टोरेज स्पेस ज़्यादा मिल जाता है। तो ये डिफरेंस है जिनकी वजह से JPEG को पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है। आइए अब हम आगे बात करते हैं। देखिए, अगर हमें अपने वेब पेज में कोई इस तरह की image चाहिए जिसके अंदर शेप्स हों या फिर एनिमेशन हो, तो हम वहाँ पर image file format यूज़ करते हैं GIF, graphic interchange format. ये image को ज़्यादा कंप्रेस नहीं करता क्योंकि ये lossless compression को यूज़ करता है। इसमें साइज थोड़ा ज़्यादा रहता है। बस इसका सबसे बड़ा ड्रॉबैक ये है कि ये 256 यानी 256 कलर ही सपोर्ट करता है, जिसकी वजह से image की कलर क्वालिटी डाउन हो जाती है। तो आइए गाइस एक और format की बात करते हैं जिसका नाम है PNG यानी portable network graphic. तो गाइस देखिए, portable network graphic का साइज भी बड़ा होता है क्योंकि इसकी क्वालिटी image की बहुत अच्छी होती है, इसलिए JPEG के मुकाबले इसका नाम भी यानी इसकी पॉपुलैरिटी भी काफ़ी है। इसका एक सबसे बड़ा फ़ायदा यह है कि ये ट्रांसपेरेंट बैकग्राउंड को सपोर्ट कर लेता है, यानी पीछे की जो बैकग्राउंड होती है उसे ट्रांसपेरेंट सपोर्ट कर लेता है, जिसकी वजह से एडिटर file को PNG में सेव करके रख लेते हैं और उसको कहीं भी यूज़ कर लेते हैं क्योंकि उसका बैकग्राउंड तो होता ही नहीं। बात समझ रहे हैं? तो ये बहुत काम का format. अब हम और एक दो file format की बात करते हैं। देखिए, जैसे है TIFF, tagged image file format. देखिए, ये भी एक अनकंप्रेस file format है जिसमें image की क्वालिटी बहुत अच्छी रहती है और उसका साइज भी बहुत ज़्यादा रहता है।
ऐसे ही अगर हम किसी camera से फ़ोटो खींचते हैं तो camera अपनी RAW file सेव करके रखता है और एक file कंप्रेस करके jpg में देता है। जो RAW file होती है उसकी क्वालिटी बहुत ज़्यादा होती है और उसका साइज़ भी बहुत ज़्यादा होता है। ऐसे ही अगर हम किसी vector सॉफ्टवेयर से जैसे इलस्ट्रेटर या कोरल ड्रा से कोई file बनाते हैं और उसको SVG में सेव करते हैं scalable vector graphic में, तो वो भी अनकम्प्रेस रहती है, उसकी file अनकम्प्रेस रहती है और क्वालिटी सेम टू सेम रहती है, लेकिन उसको हम किसी मीडियम में ही खोल सकते हैं। ठीक है, तो आज ये थी file format की वीडियो। कैसी लगी आपको? अगर आपको अच्छी लगी ये वीडियो तो लाइक करें, शेयर करें और गाइज अगर कुछ कहना है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं। गाइज अगर आप नए हैं, आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि आपको हमारे नोटिफिकेशंस मिलते रहें। गाइज अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया। गाइज मिलते हैं नेक्स्ट ट्यूटोरियल में, तब तक के लिए take care and bye bye.